Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का जो टॉपिक है वो third party situation के ऊपर है और हम देखने की कोशिश करेंगे कि third party situation में क्या चल रहा है। ओके, तो आज हम उनकी फीलिंग्स को देखेंगे। तो चलिए निकाल के देखते हैं कि third party और आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन है। ओके डियर, तो आपको पूरा फोकस करना है। चलिए देखते हैं क्या आ रहा है। ओके ओके, चलिए बॉटम की एनर्जी देख लीजिए, एस ऑफ सोर्ड्स है। Okay dear, ace of swords है और यहाँ से जो कार्ड निकला है आप देख पा रहे हैं कि क्या कार्ड निकले हैं। ओ my god, ten of wand है। third party situation की बात करी जाए तो क्या सिचुएशन दिख रही है, बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करने वाली सिचुएशन दिख रही है। थ्री ऑफ सोर्ड्स है डियर, थ्री ऑफ सोर्ड्स है। कहीं ना कहीं दिल टूटा है, चोट पहुंची है, अरमान टूटे हैं, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं हुई है। ओके, हाई प्रीस्टेस है और यहाँ पर है सिक्स ऑफ वॉन्ड। ओके, तो आपको कार्ड्स नहीं दिख रहे हैं, एक सेकंड, आपको कार्ड्स दिखेंगे डियर। ओके डियर, तो कार्ड्स सारे दिख रहे होंगे। यहाँ पर है एरीज, लियो, सेजिटेरियस और Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces. तो जो साइन आए हैं वो मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पर क्या साइन आए हैं। डियर देखिए, आपके पार्टनर जो हैं third party से जाना चाहते हैं, कहीं ना कहीं उनका दिल कर रहा है कि वो चले जाएं इस third party situation, चाहे वो फैमिली हो, बहुत थक गए हैं, बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और उनका मानना है कि इस सिचुएशन से वो चले जाएँ, कहीं भाग जाएँ, है ना। जिस भी तरह की ये third party है, हो सकता है उनकी फैमिली है जो एक्सेप्ट नहीं कर रही आप दोनों के लव को, आप दोनों के प्यार को, ओके, उनसे भागना चाहते हैं आपके पार्टनर, या फिर ये किसी तरह के एक्स है जिसके प्यार में ये फंस गए थे आपके पार्टनर, या फिर आपके पार्टनर मैरिड हैं, आप अनमैरिड हैं और डियर ये पार्टनर आप दोनों पहले से प्यार करते हैं, वहाँ शादी करा दी गई थी उस पार्टनर की, तो डियर ये पार्टनर जिस तरह की third party में फंस गए उनको छोड़ना चाहते हैं, तो ये सिचुएशन यहाँ पर दिख रही है। तो इस तरह की कोई सिचुएशन है तो उससे भागना चाहते हैं, उस third party से जाना चाहते हैं, निकलना चाहते हैं। ये कनेक्शन जो है किसी प्रेशर में आके जोड़ा गया है। ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के ऊपर आपके पार्टनर और आपके ऊपर किसी तरह का दबाव बनाया गया था आपको छोड़ने के लिए और आपके पार्टनर को कहीं और शादी करने के लिए। तो यहाँ पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा दिख रही है, किसी तरह के प्रेशर में आके बना है ये रिश्ता। तो यहाँ पर ये जो प्रेशर में आके जो रिश्ता बनाया गया है वो ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकता है। आपके पार्टनर यहाँ से मूव ऑन करना चाहते हैं, यहाँ से आगे बढ़ना चाहते हैं। उनकी एनर्जी इस तरह की दिख रही है कि यहाँ जो ज़बरदस्ती का रिश्ता जोड़ा गया है उससे मूव ऑन करना चाहते हैं, या फैमिली जो है प्रेशर बना रही है, किसी तरह का प्रेशर बना रही है ये फैमिली, ऐसा कुछ कर रही है ये फैमिली की बहुत प्रॉब्लम हो रही है। फैमिली ने कराया है कुछ ऐसा रिश्ता करा दिया है या देख रहे हैं कहीं कहीं तो कोई बात चल रही है। हो सकता है कि फैमिली वाले जो हैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, इस तरह की प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं कि ये कहीं रिश्ता देख रहे हैं, या फिर हो सकता है कि किसी तरह का नया पर्सन आपके पार्टनर की लाइफ में लेके आने के बारे में सोचा जा रहा है, पर आपके पर्सन जो है कहीं एग्री नहीं है, तो उन पर प्रेशर बनाया जा रहा है, उन पर प्रेशर दबाव दिया जा रहा है किसी तरह का कि भाई मान जाओ, हम तुम्हारे लिए जो सोचेंगे अच्छा सोचेंगे, है ना। या फिर उनकी वाइफ है तो वो इस तरह का प्रेशर दे रही है कि फिर मैं तुम्हें तलाक दे दूंगी या छोड़ दूंगी, या इस तरह का कुछ ना कुछ तो चल रहा है यहाँ पर, ये दिख रही है। या आपके पार्टनर का रिश्ता है या शादी हुई है तो आ, वो रिश्ता जो है ख़त्म करना चाहते हैं। तो अगर आपके पार्टनर से आपकी शादी हो गई है या आप दोनों मैरिड हैं तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि जो भी third party है वो रिश्ता ख़त्म कराना चाहती है, किसी तरह का मूव ऑन वाली सिचुएशन दिख रही है। इस third party के इरादे नेक नहीं है, ये ये चाहती है कि आप दोनों का रिश्ता ख़त्म कराकर किसी और जगह पर अच्छे रिश्ते को आपके पार्टनर की ज़िंदगी में ले आए ताकि इनकी लाइफ भी अच्छे से कट सके और बढ़िया तरीके से ये third party जो है वो एंजॉय कर सके, घूम फिर सके, है ना, उसके अरमान पूरे हो सके। हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों की लव मैरिज है या फिर लव रिश्ता जुड़ने वाला है, अरेंज मैरिज होने वाली है, इस तरह का कुछ हो सकता है, love relation हो सकता है, तो उसको ख़त्म करने की बात यहाँ पर निकली है इस third party के दिमाग में, ठीक है। तो डियर सतर्क रहने की ज़रूरत है। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये जो भी third party है आपके रिश्ते को तोड़ना चाहती है तो डियर पहले से सतर्क हो जाए, इनकी चाल में नहीं आना आपको किसी भी तरह से, और डियर बचने की कोशिश करनी है आपको हर तरह से, ठीक है। तो यह third party के साथ बहुत परेशानी फील कर रहे हैं आपके पार्टनर, मूव ऑन चाहते हैं पर क्या करे कैसे करे समझ नहीं आ रहा, बर्डन ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा बर्डन है, तकलीफ़ है, रिलेशन ठीक नहीं चल रहा है। आपके पार्टनर ने किसी बर्डन में आकर या आ, किसी तरह की फीलिंग्स में आकर ये कनेक्शन जो है, ये रिश्ता जो है, बिना बात का जो रिश्ता है वो जोड़ने की कोशिश करी है। तो यहाँ पर कोई बिना बात के रिश्ता जुड़वाने की कोशिश कर रहा है जो रिश्ता जुड़ ही नहीं सकता है। तो यहाँ पर बहुत इमोशनल तरीके से आपके पार्टनर के ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है।
अभी आपके पार्टनर जो है बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं, बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं, क्योंकि ये third party जो है अपनी अपनी चलाती है, अपनी अपनी बातें करना, अपनी ही बात को रखती है ये third party, बात नहीं सुनती है third party. third party जो है ना वो कहीं ना कहीं इस रिलेशन में आपके पार्टनर की बात नहीं सुनी जाती है। हो सकता है कि third party के आगे आपके पार्टनर की कोई बात नहीं रखी जाती है, कोई डिसीजन नहीं सुना जाता है, उनकी बातों को कोई मायने नहीं देता है, क्योंकि ये third party बहुत ज़्यादा रेपुटेड हो सकती है किसी तरह से, घर में इनकी बहुत ज़्यादा चलती होगी, ये मैनिपुलेट करने में नंबर वन है जो भी third party है, तो उसका फ़ायदा उठा रही है आपके पार्टनर के ऊपर, प्रेशर बना रही है, दबाव बना रही है। और डियर आपके पार्टनर यहाँ पर पछताते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने कुछ गलती कर दी इस third party की बात मानकर। डिसीजन लेना उनका फैसला था, उनको लेना था किस तरह का डिसीजन लेना है, पर डियर यहाँ पर उनको अब अफसोस हो रहा है कि मैं अपने डिसीजन खुद नहीं ले सकता, दस लोगों से राय लेने के चक्कर में मैंने मेरी लाइफ ख़राब कर दी, तो पछताते हुए दिख रहे हैं। ये third party अपनी अपनी जो चलाती रहती है, आपके पार्टनर को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है ये चीज़, और वो क्लियर दिख रहा है। और ना ही किसी तरह की बात सुनती है third party, सिर्फ अपनी ही बात को आगे रखती है। तो ये बात आपके पार्टनर को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है कि ये third party जो है किसी भी तरह की बात सुनने को तैयार नहीं होती है, हमेशा अपने ही दिल की चलाती रहती है, ठीक है। देखिए इस रिलेशन में जो भी रिश्ता ये जोड़ रहे हैं किसी third party के थ्रू या कहीं के थ्रू, तो डियर इसमें ये दिख रहा है कि इस रिलेशन में आपके पार्टनर जो है बात नहीं सुनी जाती है और अंडरस्टैंडिंग की कमी है। यहाँ पर third party जो है और आपके पार्टनर जो है इनके बीच में अंडरस्टैंडिंग की कमी दिख रही है मुझे। कोई भी किसी की बात को समझने को तैयार नहीं है और बांध के रखा जा रहा है। ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर के ऊपर बहुत दबाव दिया जा रहा है, बांध के रखा जा रहा है, बर्डन फील करने लगे हैं और ब्लैक एनर्जी हो सकती है ऐसी कोई कि जो आपके पार्टनर को थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रही है। माइंड गेम खेले गए हैं डियर, यहाँ पर बहुत माइंड गेम खेले जा रहे हैं। खुशी नहीं है डियर, आपके पार्टनर को खुश नहीं है, वो यहाँ पर बहुत दुखी हो रहा है, बहुत ज़्यादा उसको तकलीफ हो रही है, अपना हाल किसी को बता नहीं सकता, उसको ऐसा फील हो रहा है जैसे उसका दम घुट रहा है, उसको वहाँ third party situation में बहुत बेचैनी हो रही है, क्योंकि वो आपको चाहता है, वो आपको प्यार करता है, आपको लव करता है, पर कैसे लोग बाग खिलाफ हो रहे हैं रिश्ते के, हर कोई उनको भड़का रहा है, उनके रास्ते में रुकावट पैदा कर रहा है, तो उनको कन्फ्यूज़न हो रही है, उनको कुछ समझ नहीं आ रहा है, एंड राइट टाइम का वेट कर रहे हैं, किसी तरह से सही समय आ जाए, किसी समय पर सही टाइम पर सही समय पर वो कोई डिसीजन ले पाएंगे, तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। मूव ऑन होना है पर प्रेशर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा प्रेशर इतना पड़ रहा है कि वो मूव ऑन होने से पहले भी बहुत कुछ सोच रहे हैं कि कैसे क्या कब क्या होगा। तो यहाँ पर third party ने हालात पूरी तरह से ख़राब कर दिए, आपके पार्टनर को अनकंट्रोल हो गए हैं वो पूरी तरह से।
लाइफ पूरी तरह से बर्बाद हो गई है, प्रेशर ही प्रेशर दिख रहा है लाइफ में, दबाव दिख रहा है और वो रहना नहीं चाहते हैं। आपके जो पार्टनर हैं इस third party के साथ में बिल्कुल भी नहीं रहना चाहते। देखिए, अगर आप मैरिड पर्सन से डील कर रहे हैं ना, तो हो सकता है कि आप इनसे प्यार करते हैं और ये पार्टनर भी आपसे बहुत आ, मतलब पार्टनर की ज़बरदस्ती करा दी गई है शादी। हो सकता है ऐसा, हो सकता है किसी के लिए कह रही हूँ कि अगर आप मैरिड पर्सन से डील कर रहे हैं, हो सकता है आप इनसे प्यार करते थे या प्यार करते हैं और ये पार्टनर की ज़बरदस्ती शादी करा दी गई है, तो ये third party से बिल्कुल भी खुश नहीं है। जिससे आप प्यार करते थे ना, हो सकता है कि उनके घर वालों ने उनकी कहीं शादी करा दी गई हो या उनकी लाइफ को बर्बाद कर दिया, पर डियर जहाँ भी इनकी शादी कराई गई है वहाँ पर वो इंसान बिल्कुल भी खुश नहीं है, आपका पार्टनर बिल्कुल भी खुश नहीं है, क्योंकि वो third party के फैसले के खिलाफ था, पर third party ने दबाव डाल के, प्रेशर डाल के ज़बरदस्ती उनकी शादी करा दी गई है। तो ये third party से बिल्कुल भी खुश नहीं है। इनको third party से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, बहुत ज़्यादा एक तरह से बोलिए तो third party पे बहुत गुस्सा भी आ रहा है कि इस third party से मेरी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा ख़राब कर दी है, अटका के रख दी है। काम जो है ना, बहुत सारी प्रॉब्लम, कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। अभी आपके पार्टनर की बात करी जाए तो कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं हर तरह से। जैसे आप दोनों प्यार करते हैं ना और आप दोनों की शादी कहीं हो जाती है, तो जिसके साथ आपका पार्टनर रह रहा है वो हुई third party. आप समझ गए ना कि जैसे आप दोनों प्यार करते हैं और आप दोनों के बीच में अगर आपका पार्टनर की शादी कहीं और हो जाती है और वो कौन हुई, उसकी वाइफ कौन हुई, third party हुई। क्यों? क्योंकि आप दोनों तो पहले से प्यार करते थे, लेकिन आपके पार्टनर की ज़बरदस्ती कहीं शादी करा दी गई तो वो कहलाती है third party. काफ़ी लोग पूछते हैं कि third party क्या होता है, third party third party करते हो, तो ये third party situation होती है कि जब दो प्यार करने वालों के बीच में कोई दूसरा इंसान आ जाए, पति पत्नी है ठीक है, लेकिन वो प्यार ही नहीं है, वो पहले से ही अटैच थे कहीं और, और उसके बीच में शादी हो जाती है, तो डियर वो third party कहलाया, ठीक है ना। दो प्यार करने वाले जिनके बीच में प्यार है और नहीं भी पति पत्नी है, लेकिन अगर दोनों के बीच में प्यार बहुत है, कोई दूसरा है इंसान, आप दोनों प्यार करते हैं और आपका हस्बैंड भी आपके साथ में है, लेकिन आपका दिल हस्बैंड को गवारा नहीं करता है, उसको एक्सेप्ट नहीं करता है, क्योंकि उसका रिलेशन जो है टॉक्सिक रिलेशन है। तो यहाँ पर ये चीज़ दिख रही है कि आप जो है कहीं ना कहीं ये है कि जो लोगों का रिश्ता है वो जो है उसमें third party वो इंसान हुआ, ठीक है। तो क्लियर हो गया ना third party के बारे में। तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि यहाँ गजब मजबूरियाँ भी है, बहुत सारा गजब कर दिया इस third party ने। इतनी मजबूरियों के आगे आपके पार्टनर को झुका दिया है कि कोई प्यार व्यार कुछ भी नहीं बचा है आपके पार्टनर के दिल में। पेनफुल situation हो गई है यार, आपका बंदा जो है ना पूरी तरह से बर्बाद हो गया है, उसको समझ ही नहीं आ रहा कि डिसीजन क्या ले।
third party aapke partner से उम्मीद रखी है, किसी तरह की उम्मीद है उसे, ऐसा कुछ मानती है कि उसके हिसाब से अगर आपके पार्टनर जो हैं अगर चलते हैं तो क्या होगा कि उसका आ, कोई एक ना एक उसका मकसद है, किसी तरह की उम्मीद है उसको, किसी तरह का मकसद है, कुछ तो उसके दिल में चल रहा है आपके पार्टनर से। हो सकता है कि उसकी उम्मीद हो कि आपके पार्टनर का फाइनेंस ले ले, हो सकता है आपके पार्टनर से शादी करना चाहती है, तो ये तो third party है, या अपने इशारों पे नचाना चाहती है, अपने कंट्रोल में रखना चाहती है, तो ये third party जो है ना, इसकी बहुत सारी उम्मीदें हैं आपके पार्टनर से। देखिए ये third party को ऐसा भी लगता है क्योंकि यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड का कार्ड है और डियर थ्री ऑफ वॉन्ड का कार्ड है, तो ये कार्ड यही बता रहा है कि ये third party जो है ना, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर से इस तरह की उम्मीद रखिए कि एक ना एक दिन आपके घर वाले जो हैं, आपके पार्टनर के घर वाले जो हैं वो उसको अपना लेंगे, उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। हो सकता है कि आपके पार्टनर ने आपको छोड़कर इस third party के साथ में जाने का फैसला लिया, लेकिन हो सकता है कि घर वाले आपके सपोर्ट में हो, पर डियर आपका हस्बैंड आपके सपोर्ट में नहीं था, आपका पार्टनर आपके सपोर्ट में नहीं था, वो छोड़ के चला गया इस third party के चक्कर में, इस third party के फ्रॉड में, third party ने जिस भी कारण से इसे फंसाया था। और डियर ये वहाँ पर third party को आज तक कोई रिलेशन नहीं बना पाए, किसी तरह की नाम नहीं दे पाए, किसी तरह की शादी नहीं दे पाए, ऐसे ही दोनों रह रहे थे। तो यहाँ पर ये चीज़ दिख रही है कि ये पर्सन से उम्मीद करके रखी है कि इस घर वाले जो हैं वो भी इसको अपना ले, जिस तरह से आपके पार्टनर ने इसको अपनाया है उस तरह से ये उम्मीद करके बैठी है कि घर वाले भी अपना ले, एक्सेप्ट कर ले। और डियर इसकी लाइफ में परेशानी है, इस टाइम ओवर थिंकिंग कर रहे हैं आपके पार्टनर, नेगेटिव सोच रहे हैं और कहीं ना कहीं third party भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रही है। ये third party की बात करी जाए ना तो third party की लाइफ तो पूरी तरह से परेशानी से गुजर रही है और आपके पार्टनर अगर इनके साथ में अटैच है तो उनकी भी लाइफ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम से गुजरती हुई दिख रही है। ओवर थिंकिंग कर रहे हैं आपके पार्टनर भी, ये third party भी, कुछ तो ऊंच नीच हुई है, ऐसी कोई बात हो गई है जहाँ पर ये third party को थोड़ा सा आ, मुंह छुपाना पड़ रहा है, किसी तरह का मुंह छुपा के जी रही है ये third party. हो सकता है कि घर वालों ने एक्सेप्ट नहीं किया और बिना बात के कुछ ऐसा आ, उलझन हो गई है, कुछ ऐसी बात हो गई है जहाँ पर ये पार्टनर जो है आपके कुछ कह नहीं पा रहे हैं और ये third party जो है किसी तरह का कमिटमेंट मांग रही है, किसी तरह का एक्सेप्ट करने के लिए बोल रही है, लेकिन आपके पार्टनर जो है ना ही एक्सेप्ट कर रहे हैं ना ही कमिटमेंट दे रहे हैं। वहाँ पर वेट वाली एनर्जी है, टाइम मांग रहे हैं और ये third party जो है सोच सोच कर बहुत परेशान हो रही है, ओवर थिंकिंग कर रही है, इसको नींद नहीं आ रही है, नींद उड़ गई है इसकी, घमंड था इसको, इसका घमंड भी चूर हुआ है, ईगो में बहुत रहती थी ये third party, तो वो चीज़ दिख रही है यहाँ पर। बहुत दिमाग चला रही है third party, ओवर थिंकिंग भी कर रही है बहुत।
ओवर थिंकिंग तो बहुत करती है डियर, किसी से अटैच हो गई है third party, गाइडेंस ले रही है किसी इंसान के थ्रू। हो सकता है इसकी लाइफ में कोई इंसान ऐसा अटैच हो गया है जहाँ पर ये गाइडेंस ले रही है। और डियर लाइफ में कोई है इस तरफ झुक रही है third party, आप देख लीजिए, क्योंकि कार्ड्स बता रहे हैं कि इनकी लाइफ में कोई और तीसरा इंसान है third party की लाइफ में, जहां पर ये आपके पार्टनर के अलावा भी किसी और की तरफ अटैच हो रही है। और डियर इस third party का ये, अ, जो नेचर है, जो तरीका है, वो आपके पार्टनर को बहुत भद्दा लग रहा है, बहुत ऐसा लग रहा है कि third party जो है किसी लायक नहीं है, ये third party जो है, अ, धोखा देने वाली एनर्जी लग रही है। तो यहाँ पर काफ़ी लोगों को पता भी है ये सिचुएशन, काफ़ी लोगों को नहीं पता है क्योंकि उनके पार्टनर की ज़िंदगी के बारे में उन्हें कुछ पता नहीं है, बस जानने की कोशिश करते हैं, टैरो रीडिंग देखते रहते हैं फुल टाइम कि भाई वो अपने पार्टनर की लाइफ में हो क्या रहा है। और ज़्यादातर लोग तो उदास हो जाते हैं आधे से ज़्यादा चीज़ें देख देख कर, लेकिन कुछ अच्छे मेरे व्यूवर्स हैं जिन्होंने अपने आप को इस एनर्जी से बाहर निकाला है। मैं उन लोगों को उनकी बहुत तारीफ़ करती हूँ क्योंकि आपने इस सिचुएशन से बाहर निकलने में अपने आप को बहुत हेल्प करी है। अपनी हेल्प करते हुए आपने मेडिटेशन किया है, इनर वर्क किया है और सबसे बड़ी बात आपने सेल्फ लव करना सीखा है। तो मेरी तरफ से यही है कि डियर जो भी चीज़ आप कर रहे हैं ना, बहुत अच्छी बात है। आपको जीना आ गया है, आपको सही गलत का फैसला समझ में आ गया है कि आपके लाइफ के लिए क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, ये डिसीजन लेना आ गया है। तो डियर आपको कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से कोई गाइडेंस मिल रहा है, आपको भी समझने में आ रहा होगा, आपका इंट्यूशन भी आपको गाइड कर रहा होगा कि ये हालात आपको क्या बता रहे हैं, ये हालात से आपने क्या सीखा है। तो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि कुछ तो आप सीखे हो कि कितना भरोसा किस पे करना चाहिए, third party पे कितना भरोसा करना चाहिए, पार्टनर पे कितना भरोसा करना चाहिए। तो ये चीज़ें आपकी समझ में अब अच्छे से आ गई है क्योंकि ये third party जो है आपके अच्छे फ्रेंड्स होते हुए आपकी पीठ में खंजर गोपा गया था, आपके रिश्ते में दरार लाई गई थी, आप दोनों का रिश्ता जो है तोड़वाया गया था। आपके पार्टनर से खुश नहीं है आप third party. अगर बात करी जाए तो आपके पार्टनर से क्यों, क्योंकि आपके पार्टनर की एनर्जी में चेंज आया। मैंने कहा ना कि आपके पार्टनर की एनर्जी जो है, मूड स्विंग जो है ना, वो बार बार होते हैं, इस तरह से बदलता है मूड, कभी कुछ हो रहा है कभी कुछ हो रहा है, तो इस तरह से मूड स्विंग होते रहते हैं और ये दिक्कतें बहुत ज़्यादा होती है। आपके पार्टनर से ना खुश नहीं है, आपके पार्टनर से फाइट भी होती है, बहुत ज़्यादा फाइट वगैरह होती रहती है, लड़ाई झगड़े होते रहते हैं इस third party के, मतलब सिचुएशन जो है ख़राब हो जाती है, चीटिंग बहुत हो रही है इस रिश्ते में, धोखा दिया जा रहा है, आपके पार्टनर से ना खुश नहीं है कोई भी, ठीक है, कोई भी क्या third party खुश नहीं है, जो मेन चीज़ है। और third party और आपके पार्टनर का जो नेचर है, जो बिहेवियर है, उससे फैमिली वाले खुश नहीं है, उससे आप खुश नहीं है, क्योंकि इन्होंने आपको चीट किया है, फैमिली वालों को चीट किया है, फैमिली का नाम डुबाया है इस third party के पास जाकर। तो ये सिचुएशन दिख रही है।
देखिए, आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं इस third party पे थोड़ा सा शक है, थोड़ा सा उन्हें ऐसा लगता है कि ये third party के साथ में लाइफ जीना बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा बर्डन है, क्योंकि उनको ऐसा रियलाइज़ हो रहा है कि ये third party जो है ना, कहीं ना कहीं इस तरह का बिहेव कर रही है कि उनको शक करना ही पड़ रहा है। नहीं चाहते हुए भी आपके पार्टनर जो हैं इस third party पे शक कर रहे हैं और डियर शक की बुनियाद पे उन्होंने बहुत कुछ फैसले ले लिए हैं आपके पार्टनर ने। ट्रस्ट इशू है डियर दोनों के बीच में, वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि ट्रस्ट इशू भी यहाँ पर है। third party जो है ना, third party जो है ना, वो अपना फ़ायदा देख रही है, कहीं ना कहीं उसको फ़ायदा ही दिखता है, हर जगह अपना फ़ायदा देखती है डियर, हर जगह पे, और कहीं ना कहीं धमकियाँ दे रही है आपके पार्टनर को, धमकाने की कोशिश कर रही है ये third party, किसी तरह के फ़ायदे के पीछे, किसी तरह के लालच के पीछे, मतलब इमोशन, इमोशनली इनको ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रही है आपके पार्टनर को, पर डियर बहुत सारा प्रेशर डालने की कोशिश करी जा रही है। तो वो चीज़ दिख रही है आपके पार्टनर जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम उनको लग रही है लाइफ में, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है third party situation में डियर। तो मेरी तरफ से तो यही गाइडेंस है कि ये third party जो है थोड़ा सा अपना अपना चलाने की कोशिश कर रही है, अपने decision लेना चाह रही है, आपकी जगह लेना चाह रही है आपके पार्टनर से, लेकिन डियर ले नहीं पा रही है। जबकि यहाँ पर इंट्यूशन इसका गाइड नहीं कर रहा है third party का कि क्या करना है क्या नहीं करना है, decision कुछ ले नहीं पा रही है, मैनिपुलेट बल्कि और हो जा रही है, कोई ना कोई इनकी लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। ओके।